Hello everyone, welcome to all of you in exam Guru. दोस्तों आज 15 अक्टूबर को इंडियन Airforce की तरफ से सेकंड और थर्ड शिफ्ट का Exam समाप्त हो चुका है। और दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको आज के दोनों शिफ्ट का कंप्लीट रिव्यू देने वाला हूं। साथ ही मैं जीके और मैथ्स के जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे उनका सॉल्यूशन करवाऊंगा, तो आप सभी लोग अपना आंसर की मिला लेना। इसके साथ ही दोस्तों मैंने अपने कम्युनिटी टैब में आज के तीनों शिफ्ट का टोटल अटेम्प्ट कितना रहा है इसके बारे में पोल कर दिया है, तो आप सभी लोग जाकर के उस पोल को भी जरूर अटेम्प्ट करना। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों जितने भी नए कैंडिडेट इस वीडियो को देख रहे हैं आप सभी लोग exam गुरु चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में इसके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि आगे आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। चलिए दोस्तों अब आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस सबसे पहले तो आप आज के दोनों शिफ्ट में पूछे गए जीके के क्वेश्चन देख लो। जीके में पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि आरबीआई के करंट गवर्नर कौन हैं। मैंने Exam से जस्ट एक दिन पहले मास्टर वीडियो दिया था करंट अफेयर्स का, उसमें आप जाकर देखना क्वेश्चन नंबर नाइन में मैंने एक क्वेश्चन करवाया है शक्तिकांत दास, ठीक है, इनका नाम क्या है शक्तिकांत दास, जो कि वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर हैं और वे पच्चीसवें गवर्नर हैं आरबीआई के। फिर इसके बाद सेकंड क्वेश्चन पूछा गया था वाइस प्रेसिडेंट का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है। ये वाला क्वेश्चन भी आपका जीके का जो Ebook है उससे डायरेक्ट आया है। तो दोस्तों हमारे देश में जो उपराष्ट्रपति होते हैं इनका कार्यकाल होता है पांच वर्षों का। इसके अलावा कल के Exam में पूछा गया था सभापति के बारे में, तो वो भी आपका वाइस प्रेसिडेंट से ही रिलेटेड क्वेश्चन था। फिर इसके बाद तीसरा क्वेश्चन भी आपका मास्टर वीडियो करंट अफेयर्स का जो करवाया उसी से आया है। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 के विनर कौन है। जितने भी ग्रैंड स्लैम होते हैं, चाहे वो आपका यूएस ओपन हो, ऑस्ट्रेलियन ओपन हो, इटालियन ओपन हो, ये सारे के सारे मैंने आपको PDF दे दिया है। सारा PDF आपको टेलीग्राम चैनल पर एक साथ अवेलेबल मिल जाएगा। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2023 में अगर पुरुष एकल खिताब विजेता की मैं बात करूं तो इनका नाम है नोवाक जोकोविच, और महिला एकल खिताब विजेता यानी कि फीमेल विनर कौन रही है तो इनका नाम हो जाएगा दोस्तों आर्यना सबलेंका, ठीक है। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए और क्या पूछा गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों जवाहरलाल नेहरू से रिलेटेड एक स्लोगन था। स्लोगन क्या था कि जब पूरी दुनिया सो रही थी तब अर्धरात्रि में भारत जाग रहा है। ये स्लोगन किसने दिया है? तो ये स्लोगन दिया गया था पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। क्लियर है। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आया था दोस्तों कि राफेल क्या है। तो आप सभी को पता है कि राफेल क्या है, एक फाइटर जेट प्लेन है और इसे किस देश से लिया गया है तो इसे लिया गया है दोस्तों फ्रांस से। हो सकता है कि आपसे कंट्री का नाम पूछा गया हो Exam में, तो कंट्री का नाम फ्रांस है, और अगर राफेल के बारे में पूछा गया है तो ये आपका एक फाइटर जेट है। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा था भारत का मानक समय क्या है, ठीक है ना, standard time, Indian standard time के बारे में पूछा गया था। तो यह है दोस्तों आपका यूटीसी 530, ठीक है ना। यूटीसी का मतलब क्या हो गया तो कोऑर्डिनेटेड यूनिवर्सल टाइम कहते हैं हम यूटीसी को। और शायद मेरे ख्याल से इसका डिग्री पूछ लिया गया था, तो इसका डिग्री क्या हो जाएगा 82.5 डिग्री ईस्टर्न, ठीक है ना। इसका देशांतर पूछा गया था आपसे Exam में, तो ये आपका हो जाएगा 82.5 डिग्री।
फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन आया था कंप्यूटर से रिलेटेड। कंप्यूटर वाला क्वेश्चन हर शिफ्ट में एक एक पूछा जा रहा है। तो आज का क्वेश्चन था कि कंप्यूटर में जितने भी डिवाइसेस होते हैं कनेक्टेड, वो कहाँ पर कनेक्ट होते हैं। तो देखिए, चाहे आपका कोई भी पेरिफेरल डिवाइसेस हो, वो हो गया प्रिंटर, कीबोर्ड, माउस वगैरह, ये सारे के सारे आपके जाकर के कहाँ कनेक्ट हो जाते हैं, कंप्यूटर के मदरबोर्ड में। इसके अलावा ऑप्शंस में आपके और क्या क्या दिए गए थे, तो कीबोर्ड ऑप्शन दिया गया था, फिर आपके ऑप्शन दिया गया था सुपर बोर्ड। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता कीबोर्ड, सॉरी मदरबोर्ड यहाँ पर राइट आंसर है। इसके बाद अगला क्वेश्चन क्या आया था, नेक्स्ट क्वेश्चन आया था दोस्तों कि अर्थक्वेक को हम कैसे मापते हैं। जो भूकंप होता है ना, अर्थक्वेक को मापने के लिए क्या यूज किया जाता है, सिस्मोग्राफ पर। इस क्वेश्चन का राइट आंसर था सिस्मोग्राफ। फिर इसके बाद और देखिए जीके में और क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो नेक्स्ट अब थर्ड शिफ्ट की बात कर लेते हैं। थर्ड शिफ्ट में दोस्तों आज आया था वर्ल्ड बैंक के सीईओ का नाम। वर्ल्ड बैंक के इंडियन ओरिजिन के सीईओ कौन है, जो भारतीय निवासी हैं, ठीक है ना, इंडियन ओरिजिन के सीईओ। तो इनका नाम है दोस्तों अजय बंगा। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर इस क्वेश्चन का अजय बंगा। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन आया था दोस्तों रसिया के प्राइम मिनिस्टर के बारे में। अब यहाँ पर कुछ कैंडिडेट का कहना है कि प्रेसिडेंट पूछा था और कुछ का कहना है कि पीएम पूछा था। अगर प्रेसिडेंट की यहाँ पर बात की जा रही हो तब राइट आंसर होना चाहिए व्लादिमीर पुतिन, और अगर प्राइम मिनिस्टर पूछा गया होगा तो प्राइम मिनिस्टर का नाम है दोस्तों मिखेल मिस्तुसुवा, ठीक है ना। यहाँ पर इनका नाम थोड़ा सा अजीब है, इसलिए आप लोग अच्छे से याद कर लेना। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट आया था दोस्तों आपका सिंधु जल समझौता के बारे में। सिंधु जल समझौता के बारे में पूछा गया था ईयर की यह कब हुआ है, तो सिंधु जल समझौता यह हुआ था दोस्तों 1960 में। ये था आपका जीके का कुछ क्वेश्चन जो कि आज के दोनों शिफ्ट में पूछे गए थे। इसके बाद देखते हैं कि मैथ्स, रीजनिंग और इंग्लिश में क्या क्वेश्चन आया था। तो रीजनिंग में दोस्तों एक आपका आया था 630 का मिरर इमेज बनाने के लिए। यह क्वेश्चन आपका पिछले बार भी रिपीट हुआ था और पिछले दोनों तीनों शिफ्ट में भी आया क्वेश्चन मिरर इमेज का। आपको मैंने बताया भी था कल के एनालिसिस वीडियो में कि जब भी आपके मिरर इमेज के क्वेश्चन आए तो आपको क्या करना है, 1160 में से जो भी आपका गिवन टाइम है उसे माइनस कर दो। तो 1160 में से अगर आप 630 माइनस करोगे तो क्या होगा, 60 मिनट में 30 मिनट माइनस हुआ तो यहाँ पर 30 बचेगा, और 11 आवर्स में से अगर 6 आवर्स माइनस होता है पर 5 बचेगा। तो 630 का मिरर इमेज बन जाएगा 530। कोई भी आपसे टाइम पूछा जाए यहाँ पर, अगर उसका मिरर इमेज हो तो बस 1160 से उसे माइनस कर देना, आपका मिरर इमेज निकल कर चला आएगा। फिर इसके बाद आया था जिस प्रकार से बुल संबंधित है काउ से, उसी प्रकार से हॉर्स किससे संबंधित होगा। तो देखिए बुल का फेमिनिन काउ होता है, सिमिलरली हॉर्स का फेमिनिन क्या हो जाएगा, हॉर्स का फेमिनिन यहाँ पर मेयर हो जाएगा। यह क्वेश्चन भी दोस्तों आपका रिपीटेड है, पिछले साल भी आपके एग्जाम में पूछा गया था और फिर से इस बार से रिपीट हो चुका है। इसके बाद एक नंबर सीरीज का क्वेश्चन आया था जो कैसे था, 2, 15, इकतालीस, अस्सी और यहाँ पर क्वेश्चन मार्क थी। तो देखिए इन सभी नंबर के बीच में डिफरेंस कितने का रहा है, दो और पंद्रह के बीच में तेरह का डिफरेंस है। पंद्रह और इकतालीस के बीच में अगर आप देखोगे तो पंद्रह, छः, इक्कीस और इक्कीस और बीस, इकतालीस, यानी कि छब्बीस का डिफरेंस है। यहाँ पर देखोगे तो छब्बीस के बाद इकतालीस और अस्सी के बीच में कितने का डिफरेंस है, तो उनचालीस का डिफरेंस है। तो आप देखोगे तो यहाँ पर तेरह का मल्टीप्लिकेशन वन है, तेरह का मल्टीप्लिकेशन दो है, तेरह का मल्टीप्लिकेशन तीन है। तो अब अगला मल्टीप्लिकेशन इंटू फोर होगा और अगर आप इसका इंटू फोर करोगे तो क्या हो जाएगा, तेरह चौका बावन और एटी में फिफ्टी टू को ऐड कर दो तो ऐड करने के बाद ये आपका आ जाएगा वन थर्टी टू, यानी कि क्वेश्चन मार्क पर जो वैल्यू आने वाला है उसका वैल्यू था वन थर्टी टू। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन आया था दोस्तों, आपको करेक्ट ऑर्डर में अरेंज करना था और क्या क्या दिया गया था ऑप्शन में। ऑप्शन में था आपका ट्री, सीड, प्लांट, वुड और एक आपका था फर्नीचर। तो बहुत ही इजी लेवल का क्वेश्चन आया था। सबसे पहले क्या होगा, सीड होगा। सीड को हम रोपते हैं तो यह कन्वर्ट हो जाता है प्लांट में। प्लांट जब बड़ा होगा तो ये आपका ट्री के रूप में हो जाता है। ट्री को बड़ा होने पर हम इसे वुड निकालते हैं और इसी वुड का यूज करके हम फर्नीचर बनाते हैं। तो ये इसका सबसे मीनिंगफुल ऑर्डर हो जाएगा अरेंजमेंट का। इसी प्रकार से कल आपका बटरफ्लाई का अरेंजमेंट पूछा गया था, तो एक बार आप इस तरह के क्वेश्चंस भी देख लेना गूगल में सर्च करके, हो सकता है कि आगे आने वाले शिफ्टों में भी ऐसे क्वेश्चन रिपीट हो जाएं। अब बात करते हैं इंग्लिश की, लेकिन इससे पहले मैथ का एक और क्वेश्चन है वो भी आप देख लेना। क्वेश्चन क्या था वो देखिए, दो संख्याएं हैं जिनका रेशियो है, मान लो कि ए और बी है, इनका रेशियो थ्री अपॉन फाइव है और कहा गया कि अगर इनका एलसीएम दो सौ पच्चीस है तो एचसीएफ क्या होगा। देखिए दोस्तों एलसीएम क्या होता है, दोनों नंबर का मल्टीप्लीकेशन, तो <coughs> सॉरी फाइव इंटू थ्री करेंगे तो ये आपका हो जाएगा fifteen x square equal to two twenty five. तो यहाँ पर एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा two twenty five by fifteen, ये कटेगा पंद्रह बार में, यहाँ पर स्क्वायर नहीं एक्स होगा केवल, ठीक है ना। तो एक्स बराबर यहाँ से पंद्रह हो गया। और दोस्तों एचसीएफ क्या होता है, दोनों नंबर का कॉमन, तो यहाँ पर दोनों नंबर का कॉमन चीज आ रहा है आपका पंद्रह ना, तो राइट आंसर इसका भी फिफ्टीन हो जाएगा। फिर इसके बाद इंग्लिश के क्वेश्चन देखते हैं, इंग्लिश में क्या क्या आया है। तो सबसे पहले तो एक आया था दोस्तों आपका fill in the blanks. Fill in the blanks क्या था, ऑनेस्टी इज खाली स्थान था बेस्ट पॉलिसी। तो आप सभी लोगों को पता होगा यहाँ पर यूज किया जाएगा द आर्टिकल का। इसके बाद अगला क्वेश्चन आया था दोस्तों, वो था फंडामेंटल का सिनोनिम। फंडामेंटल का मतलब होता है बेसिक, इसका सिनोनिम क्या हो जाएगा, इसका सिनोनिम हो जाएगा बेसिक, यानी कि मूलभूत। फिर इसके बाद अगला क्वेश्चन आया था दोस्तों, इफिशियंट का सिनोनिम आप सभी को बताना था। अगर इफिशियंट के सिनोनिम की मैं बात करूं तो यह क्या हो जाएगा, वेल ऑर्गेनाइज्ड या फिर पर्याप्त, ठीक है, भरपूर मात्रा में। इसके बाद अगला क्वेश्चन आया था, meeting of people is called, one word substitution वाला था। मीटिंग ऑफ पीपल यानी कि लोगों का जो एक मीटिंग होता है ना, इस समूह को क्या कहते हैं, तो इसे कहते हैं दोस्तों आपका कॉन्फ्रेंस हॉल। इसके बाद अगला क्वेश्चन आया था वॉइस का। क्वेश्चन क्या था, we will serve आवर कंट्री, इसका आप सभी को वॉइस चेंज करना था एक्टिव से पैसिव में, तो क्या हो जाएगा, पैसिव इसका हो जाएगा आवर कंट्री, विल को कन्वर्ट कर देंगे वुड में, वुड बी सर्व्ड बाई, यहाँ पर सर्व का वर्ब थ्री हो जाएगा सर्व्ड, और वी को कन्वर्ट कर देंगे अस में। क्लियर है सभी का। फिर इसके बाद एक आपका आया था दोस्तों मिस स्पेल्ड वर्ड का, तो यहाँ पर वर्ड्स क्या क्या दिए गए थे, पहला वर्ड दिया गया था केयरफुल, फिर इसके बाद अगला वर्ड दिया गया था ब्यूटीफुल, फिर आया था दोस्तों एक आपका माइंडफुल, और एक वर्ड दिया गया था स्किलफुल। इन्हीं में से एक किसी एक वर्ड का स्पेलिंग गलत दिया गया था, आपको वर्ड फाइंड करके बताना था। इसके अलावा एक और मिस स्पेल्ड वर्ड आया था जो कि था दोस्तों आपका ईटेन, फिर आपका था रिटेन, इसके अलावा एक दिया गया था बीटेन और एक दिया गया था स्टोलन। तो यहाँ पर रिटेन का मीनिंग गलत लिखा गया था, रिटेन का करेक्ट स्पेलिंग होता है W R I double T E N. और इसके अलावा एक और क्या आया था क्वेश्चन, तो अगला क्वेश्चन आया था एन एक्स टू ग्राइंड, ठीक है ना, इसका मतलब आप सभी को बताना था एन एक्स टू ग्राइंड। तो दोस्तों इसका मतलब क्या हो जाएगा, अ सेल्फिश एम, ठीक है ना, यहाँ पर हो जाएगा इस क्वेश्चन का मतलब अ सेल्फिश एम। तो ये था दोस्तों आपका टोटल क्वेश्चन जो कि आज के दोनों शिफ्ट में पूछा गया था। इसके अलावा बाकी के भी क्वेश्चन मुझे मिलते हैं तो मैं उन सभी का सोल्यूशन आपको करवा दूंगा अगले वीडियो में। और अगर आपको भी कोई क्वेश्चन याद है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। सो गाइज फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको आज का एनालिसिस वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और अलग अलग ग्रुप्स में शेयर करें।